Next question. Question says when air is replaced by a dielectric medium of constant K, the maximum force of attraction between the two charges separated by a distance, uh, सवाल उसके चार ऑप्शन है, increases k times, remains unchanged, decreases k times या फिर increases one by four, one by k times. ना बहुत ही सिंपल सवाल है, ये बात अपने को पता है कि दो चार्जेस अगर यहाँ पे रखे हुए हैं और उन दोनों के बीच में अगर इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स मान लीजिए आर की दूरी पे है तो उनके बीच में इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स होता है one by four pi epsilon naught Q one Q two divided by R square, ये आपका मैग्नीट्यूड आएगा। नाउ इस केस में अगर हमने मान लीजिए बीच में कोई dielectric यहाँ पे ऐसे भर दिया जिसकी वैल्यू के है, तो यहाँ पे आपका नेट फोर्स जो है वो हो जाएगा one by four pi epsilon naught multiplied by K Q one Q two divided by R square, यानी कि जो आपका एफ डैश है वो एफ डिवाइडेड बाय के हो गया। सो आपका फोर्स वन बाय के टाइम से कम हो जाएगा। सो बेस्ड ऑन दिस हम कह सकते हैं कि option number C would be the right answer. Right? एक और चीज़ जो यहाँ पे ध्यान रखने की है अगेन, और एक और बेसिक है जो एम्स में एक बार ये सवाल पूछा हुआ है, उन्होंने ये सवाल पूछा था कि force on two due to one only, उसका क्या इफेक्ट होएगा। उस केस में आपका आंसर होएगा it will remain same, because एक फोर्स, अ, दो चार्जेस के बीच में जो वो फोर्स अप्लाई हो रहा है that is independent of any other charge present या फिर एनी अदर मीडियम। तो फॉर एग्जांपल यहाँ पे अगर मान लीजिए आपने कोई क्यू थ्री चार्ज भी रख दिया तो क्यू वन क्यू टू के ऊपर इनके बीच में जो फोर्स लग रहा है उसकी वैल्यू सेम रहेगी, नेट फोर्स चेंज हो जाएगा। इसकी वजह से एक फोर्स इधर आ गया, एक फोर्स इधर हो गया, तो क्यू वन पे नेट फोर्स बदल जाएगा, लेकिन क्यू वन पे क्यू टू पे क्यू टू की वजह से और क्यू टू पे क्यू वन की वजह से फोर्स, uh, विल रिमेन सेम। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि अगर ओनली वर्ड यूज़ किया गया है या फिर नेट फोर्स, इस वाले सवाल का तो C, uh, would be the right answer.